बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear friends and family. Weekend है, मैंने सोचा क्यों ना आज stuffed crust pizza बनाया जाए जो कि बहुत ही मज़े का बनता है और अगर आप pizza hut या कहीं और से लें तो बहुत महंगा भी मिलता है। तो घर पे बनाते हैं। इसके Dough के लिए मैंने प्लेन फ्लावर लिया है one and half cup, sugar ली है one and half tablespoon, yeast है वन टीस्पून, Garlic powder है जी हाफ़ टी स्पून के करीब। उसके अलावा सॉल्ट मैंने लिया है वन टीस्पून और मैंने कुकिंग Oil ले लिया है, कोई भी वेजिटेबल Oil आप ले लीजिए टू टेबल स्पून और आधा cup लिया है जी दूध और ये नीम गर्म दूध है, ठीक है। ये सब चीज़ें डाल के हम इसका Dough तैयार करेंगे। तो आपके पास मशीन है तो उसमें कर लें, नहीं तो हाथ से भी इक्वली बन जाएगा। तो मैंने सारी ही चीज़ें जो हैं वो बोल में डाल के और इसका आटा बना लिया है। तो इस तरह से आप अच्छी तरह से गूंद लें, जितना अच्छा आप इसको गूंदेंगे उतना ही अच्छा ये राइज़ होगा। उसके बाद जब ये गूंद जाए अच्छी तरह तो ऊपर से इसको Oil लगा दीजिए और इसको क्लिंग फिल्म या कोई भी कपड़ा वगैरह रख के इसको ढक दें। तो इसको हम राइज़ होने देंगे। फिर crust की तैयारी करते हैं जिसमें मैंने Mozzarella cheese लिया हाफ़ cup, यहाँ पे ये jalapenos हैं चार पाँच, फिर ये है जी garlic powder again half teaspoon और इसी तरह हाफ़ टी स्पून मैंने जो है वो मिक्स्ड हर्ब्स ले ली हैं। फिर मैंने इसमें जो है वो मिक्स हर्ब्स डाल दी हैं और मैंने यहाँ पे Garlic powder भी जो है वो चीज़ में डाल दिया है। Jalapenos मैं छोटी छोटी सी काट के डालूंगी, आपकी मर्ज़ी है, आपको stuffed crust में कीमा पसंद हो, ऑलिव्स पसंद हो, जो भी पसंद हो आप Mozzarella cheese के साथ डाल सकते हैं। तो ये बस सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल के इसको भी कर लिया है अच्छी तरह से मिक्स। फिर आते हैं जी हम जो उसकी टॉपिंग्स के लिए हमें चिकन चाहिए। आप कोई भी टॉपिंग्स ले सकते हैं, किसी तरह से भी बना सकते हैं। मैंने चिकन ब्रेस्ट ली है एक, फिर चिकन टिक्का मसाला लिया है वन टेबल स्पून और योगर्ट लिया है दो टेबल स्पून। तो सिंपल सा मैं chicken tikka की रेसिपी सिर्फ आपको आइडिया दे रही हूँ कि आप इस तरह से बना सकते हैं, वरना आपकी मर्ज़ी है, आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं। तो मैंने चिकन जो है वो छोटा छोटा सा काट के उसमें टिक्का मसाला एंड योगर्ट डाल के इसको मिक्स कर लिया है और उसके बाद मैंने एक फ्राइंग पैन में एक टेबल स्पून Oil डाल के टिक्का मस, जो chicken tikka था सारा इसमें डाल के इसको पकने के लिए छोड़ दिया है। तो मैं आपको एक क्विक इंस्टेंट वाला pizza बता रही हूँ, इसलिए इसमें ये chicken tikka भी जल्दी से रेडी हो जाएगा। इसके अलावा हमने जो pizzasauce बनानी है उसके लिए मैंने एक पैन ले लिया, सॉस पैन, जिसमें दो टेबल स्पून Oil में मैंने आधा cup जो है वो Tomato puree डाल दिया है। इसके अलावा अभी चीनी डाल रही हूँ वन टेबल स्पून। फिर मैंने इसमें सॉल्ट डाला है हाफ़ टी स्पून, हाफ़ टी स्पून मैंने रेड Chilli powder डाला है। इसी तरह से हाफ़ टी स्पून Garlic powder और वन टीस्पून Oregano डाला है। ये डाल के मैंने पाँच मिनट के लिए पकाया है। मैं ये pizzasauce अपने बहुत सी रेसिपीज़ में pizza की बता चुकी हूँ, आपको चाहिए तो वो भी चेक कर लीजिएगा। तो इसको हम हल्की आंच पे पकने देंगे, साथ में चिकन भी रेडी हो रहा है। तो ये इसकी कंसिस्टेंसी जब आ जाए तो आप इसका चूल्हा बंद कर दें। साथ ही साथ हमारा चिकन भी रेडी है और उसका भी पानी बिल्कुल खुश्क हो चुका है। तो आटा भी जो है वो राइज़ हो चुका है, तकरीबन one one and half hours हो चुके हैं। तो इसके जो है अब हम हवा निकाल रहे हैं और इसको हम बेल लेंगे।
इस तरह से बेलने के बाद जिस तरह ऑब्वियसली आप पिज़्ज़ा बनाते हैं उस तरह से आप इसकी रोटी को बिल्कुल फ्लैट कर दें और उसके बाद आपने क्या करना है, जिस पैन में आपने बनाना है उसमें अच्छी तरह से आप ऑयलिंग कर लें। अच्छा, अगर आपको अवन में नहीं बनाना तो आप इसको पैन में भी बना सकते हैं। मैं उसके भी बहुत से तरीके <laughs> बता चुकी हूँ, लेकिन मैं जो है वो अवन में बना रही हूँ क्योंकि stuffed crust pizza बेहतर है कि आप अवन में बनाएँ तो ज़्यादा बेहतर बनेगा। तो इस तरह से मैंने इसको इसमें रोटी डाल के मैंने सेट कर ली है और आप देखेंगे कि मैंने साइडों से इसको ज़्यादा रोटी बाहर निकाली है। बीच में मैंने प्लेट रखी है। प्लेट रखनी ज़रूरी इसलिए है क्योंकि इवनली चीज़ जो है वो साइडों पे आप स्प्रेड कर सकेंगे, वरना फिर टेढ़ा मेढ़ा आपका पिज़्ज़ा <laughs> बन जाएगा। तो ये इस तरह से आपने जो है वो चीज़ और जो सॉरी jalapenos का मिक्सचर था वो आपने बीच में डाल के और साइडों को इस तरह से आपने बंद करना है। अब एक साइड इस तरह से उठा के आपने फ़ोल्ड करना शुरू करनी है और आपने सारी साइड इस तरह से फ़ोल्ड कर लेनी है। ये बहुत ही इजी तरीका है stuffed crust pizza बनाने का। पर्सनली मुझे stuffed crust pizza बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं जब भी बाहर से लेती थी यही सोचती थी कि एक ना एक दिन मैं ये ख़ुद ट्राई करूँगी और ख़ुद बनाऊँगी, और मैंने इस तरीके से बनाया है और ये ट्रस्ट मी बहुत अच्छा बनता है। वीकेंड है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आजकल तो वैसे भी बाहर से खाना नहीं लेना <laughs> चाहिए, तो आप घर पे ज़रूर ये ट्राई करें, बहुत मज़े का बनता है। तो अब ये इस तरह मैंने छुरी की मदद से प्लेट को उठा लिया है। अब ये जो सारी इम्परफेक्शंस आपको नज़र आ रही हैं साइड पे, आप इस तरह से हाथ की मदद से इनको जो है वो पिज़्ज़े को साइड्स बंद कर दें ताकि चीज़ जो है ये यहाँ से लीक ना हो। फिर उसके बाद जो हमने वो Tomato puree, जो टमाटो पेस्ट पिज़्ज़ा का रेडी किया था, वो मैंने बीच में डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से इसको स्प्रेड कर रही हूँ। इसको स्प्रेड करने के बाद सिंपली हमें टॉपिंग्स डालनी है। अब कुछ लोग पहले Mozzarella cheese डालते हैं, आप वो भी डाल सकते हैं। मैंने जो है वो पहले चिकन डाल दिया है। चिकन डालने के बाद मैंने ऊपर से Mozzarella cheese डाली है ताकि चिकन हमारा अच्छी तरह से अंदर पैक हो जाए और जब पिज़्ज़ा बने तो ये गिरे नहीं। उसके बाद मैंने जो है इसमें ऊपर से प्याज डाला है और स्वीट कॉर्न्स डाले हैं। इसके अलावा ऊपर से फिर से मैं इसमें चीज़ डाल रही हूँ। अच्छा, मैंने यहाँ पे अभी चेडर चीज़ यूज़ किया है, पहले मैंने Mozzarella cheese यूज़ की थी। फिर इसके बाद मैं ऑलिव्स एंड jalapenos डाल रही हूँ। अगेन आपकी अपनी चॉइस है, आपने जो भी टॉपिंग्स यूज़ करनी है आप कर सकते हैं। अपनी मर्ज़ी की टॉपिंग्स यूज़ करें, क्रिएटिविटी दिखाएं और मज़े मज़े के पिज़्ज़ाज़ बनाएं। तो मैंने बस ये सारी चीज़ें ऊपर डाल के और साइडों पे सिर्फ बटर लगा रही हूँ अभी हाथों से, जो इसके एजेस हैं उसके ऊपर बटर लगाएंगे, उससे बड़े मज़े की शाइन आएगी। तो ये बस करके ऊपर आपने Oregano जो है वो स्प्रिंकल कर देना है। ऑप्शनल है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, वरना इससे बड़ी अच्छी लुक आती है। तो बस पिज़्ज़ा हमारा रेडी है। मैंने 20 मिनट्स के लिए इसको बेक किया है और ये इसको नीचे से भी मैं आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल नहीं जला है। ये बड़ा प्यारा सा कलर आया है इसका नीचे से भी और ये बहुत ही सॉफ्ट पिज़्ज़ा बना है। ट्रस्ट मी इतना मज़े का पिज़्ज़ा बनेगा कि आप याद करेंगे। तो बस इसको आज ही बनाइए, मैं इसको आपको काट के भी दिखा रही हूँ। अगर ये आपको पिज़्ज़ा पसंद आए तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी एक बिल्कुल नई रेसिपी के साथ। तब तक अल्लाह हाफिज़।